Hey guys, welcome to my channel. Please subscribe below and press the bell icon for mutual fund updates.
हे दोस्तों, आज हम बात करने वाले Quant Active Fund Direct Growth के बारे में। इस वीडियो से शुरू होने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने एक वीडियो बनाया था Quant Mutual Fund के बारे में। Quant Mutual Fund होता क्या है, Quant Mutual Fund कैसे वर्क करता है। तो आप सबने वो वीडियो नहीं देखा हो तो आप इस वीडियो के आई मार्क पे क्लिक करके वीडियो देख सकते हो या इस वीडियो के एंड में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। फिर भी मैं आपको शॉर्ट में या सिंपल में बता देता हूँ, जिनको नहीं पता हो Quant Mutual Fund कैसे वर्क करता है। Quant Mutual Fund भी एक टाइप ऑफ mutual fund ही है, जैसे एस बी आई mutual fund है, एक्सिस mutual fund है, H D F C mutual fund है, वैसे Quant Mutual Fund है। बट Quant Mutual Fund इन सबसे अलग क्यों है, आ, वो सब मैंने उस वीडियो में बताया था, तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। बेसिकली जो Quant Mutual Fund है ये एक computer based software program algorithm के बेसिस पे वर्क करता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू ये वर्क करता है। लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू इन्होंने खुद का एक एल्गोरिथम बनाया है और स्ट्रेटेजीज क्रिएट की है जो कि ये सिलेक्टेड स्टॉक्स को बाई करती है और सेल करती है। तो इसमें इस फंड में लाइक इनके जो mutual fund में इन्वेस्ट करने का ये आपको फ़ायदा मिलता है कि सेलेक्टेड स्टॉक्स जो मैंने कहा, लाइक अभी जो स्टॉक्स होते हैं वो कभी भी बढ़ते हैं, कभी कभी shares के हमारे बैड न्यूज़ आते हैं, कंपनी के बैड न्यूज़ आते हैं, वो स्टॉक्स गिर भी सकते हैं। तो ये एल्गोरिथम के थ्रू जैसे उनको न्यूज़ मिलता है कि ये ये shares के कंपनी गिरने वाले हैं या बढ़ने वाले, तो वो उसी टाइम पे ये बाई करते हैं और सेल करते हैं, तो इनके थ्रू आपको फ़ायदा मिलता है। तो ये सब कंप्यूटर बेस्ड सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के थ्रू होता है, ये कोई ह्यूमन मेड कुछ भी नहीं है। ये कंप्यूटर बेस्ड उन्होंने एक एल्गोरिथम बनाया है, स्ट्रेटेजीज बनाई है। इस आ, इन सब की वजह से Quant Mutual Fund बहुत ही फेमस है। और क्वांट के जितने भी फंड्स है, like Quant small cap fund, Quant active fund जिनके बारे में अभी बताने वाला हूँ, क्वांट कंजम्पशन फंड, ऐसे बहुत फंड है जो कि इसी एल्गोरिथम के बेसिस पे ये वर्क करती है। तो ये स्मॉल एंड शॉर्ट में था, आपको पूरा डिटेल में देखना हो तो आप वो वीडियो को देख लीजिएगा। Uh, मैं Quant Active Fund ही क्यों लाया हूँ आपको, uh, उसका बहुत सारे रीजन है। uh, एक रीज़न ये है कि ये Quant Active Fund लाइक पिछले फाइव ईयर्स में, थ्री ईयर्स में बहुत ही नीचे था, लाइक फिफ्थ रैंक पे था, अभी ये फर्स्ट रैंक पे आ गया है। और एक मल्टी कैप फंड है, uh, जैसे मल्टी कैप फंड में आते हैं पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड जो कि बहुत फेमस है, एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड जो कि बहुत फेमस है, बट Quant Active Fund ने उन सबको बीट किया है और अभी ये नंबर वन पे आया है। दूसरा रीज़न दूसरा रीज़न है कि जितने भी वैल्यू रिसर्चर है, मॉर्निंग स्टार है, इनको फाइव स्टार दिया है और इसका एक्सपेंस रेशियो भी बहुत ही कम है और इनके जो रिटर्न्स है वो बहुत ही अच्छे हैं। तो ये सब रीज़नों की वजह से मैं Quant Active Fund Direct Growth के बारे में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से कौन फंड आपको लेने चाहिए, तो ये बेसिकली इस वीडियो सब उसी के बारे में है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जैसे आपको बता दिया है कि ये नंबर वन फंड है मल्टी कैप में अभी फ़िलहाल, और जितने भी रिसर्चर हैं उनको फाइव स्टार दिया है और इनके जो रिटर्न्स है बहुत ही अच्छे हैं। लाइक इनके जो फर्स्ट ईयर के रिटर्न आप देख सकते हो स्क्रीन पे forty eight point eight zero percent है, थर्ड ईयर के रिटर्न है seventeen point five zero percent है, फाइव ईयर के रिटर्न है twenty point four zero percent है और ओवरऑल एवरेज रिटर्न है एटीन पॉइंट थ्री जीरो परसेंट। अभी इनके जो कैटेगरी एवरेज रिटर्न है वो आप देख सकते हो ट्वेंटी वन पॉइंट वन जीरो है और वन ईयर के, थर्ड ईयर के nine point eight zero, five year के fifteen point five zero percent. तो इनके जो जितने भी कैटेगरी एवरेज रिटर्न है वो कितने कम है और फंड के जो करंट रिटर्न है बहुत ही ज़्यादा है। तो लाइक जैसे आपको पता ही चल ही रहा है कि जो वन ईयर के रिटर्न है, थ्री ईयर्स के रिटर्न है, फाइव ईयर्स के रिटर्न है, higher than the category average return है। तो बेसिकली एक एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज है इसका एक्सपेंस रेशियो जो कि बहुत ही कम है, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। तो इस वजह से मैं ये फंड लेके आया हूँ कि आप इसके एक्सपेंस रेशियो कम है, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो और एग्जिट लोड ज़ीरो है इसके। Uh, इसके जो पीयर कंपैरिजन जैसे मैंने आपको बताया था कि एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड है जो कि बहुत ही फेमस है, जिनको फाइव स्टार मिला है। बट अगर आप देखोगे रिटर्न वाइज और इनके जो सिलेक्टेड स्टॉक्स है और एक एल्गोरिथम बेसिस पे इन्वेस्ट करते हैं, तो उस वजह से उन कारणों की वजह से मैंने Quant Active Fund आपके सामने में लेके आया हूँ। इसका जो एक्सपेंस रेशियो zero point five seven percent मैंने आपको बताया। एग्जिट लोड बहुत ही कम है, एग्जिट लोड बेसिकली आपको देना ही नहीं है जो कि जीरो है। अभी आते हैं जो इसकी होल्डिंग्स जो कि मेन है, जिस वजह से आपको अगर आप इन्वेस्ट करने का सोच हो तो आप इन्वेस्ट कर सकते हो। इसकी जो होल्डिंग्स है वो देखो, टॉप टेन होल्डिंग स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। भारती एयरटेल लिमिटेड है, फोर्टिस हेल्थ केयर लिमिटेड है, ओरेकल फाइनेंशियल सर्विस सॉफ्टवेयर लिमिटेड है, स्टाइलम इंडस्ट्रीज लिमिटेड है, टेक महिंद्रा लिमिटेड है, Tata steel long products limited है, सन फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड है, भारत रसायन लिमिटेड है, इन्फोसिस लिमिटेड है, विनती ऑर्गेनिक्स लिमिटेड है। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, बहुत लोग ने नोटिस किया है कि नहीं, जैसे मैंने बताया था ये एल्गोरिथम बेसिस पे वर्क करते हैं, तो जिनके जो स्टॉक्स होते हैं ये चेंज होते रहते हैं। ओके, तो ये हार्डली थर्टी डेज़ में या फोर्टी फाइव डेज़ में ये अपने स्टॉक्स को चेंज करते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दे देता हूँ, जैसे टेक महिंद्रा कंपनी है, अभी टेक महिंद्रा कंपनी बहुत अच्छी चल रही है, इनके जो पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है ये इन्वेस्ट किए जा रहे हैं, बट कहीं ना कहीं लाइक आफ्टर अ मंथ और आफ्टर अ टू मंथ आपको पता चलता है कि ये स्टॉक्स कंटिन्यू गिरे जा रहे हैं या इसमें नेगेटिव न्यूज़ आ रही है, तो ये इनके जो स्ट्रेटेजीज और एल्गोरिथम के थ्रू ये स्टॉक्स को चेंज कर देते हैं और ऐसे स्टॉक्स को पिकअप करते हैं जो कि और मार्केट में अच्छा चल रहा हो, जिनके जो पॉजिटिव न्यूज़ है, जो ऐसे कंपनी को प्रेफर करते हैं। तो ये इसमें एक खास बात है। तो ये सब सोच के ये एक फंड मैं आपके सामने लेके आया हूँ करके, बिकॉज ये हमेशा अपने थर्टी डेज़ में या फोर्टी फाइव डेज़ में अपने सिलेक्टेड स्टॉक्स को चूज़ करते हैं और उन्हें बाय और सेल करते हैं। इसमें जो मिनिमम investment अमाउंट है आप फाइव थाउजेंड कर सकते हो मिनिमम investment. आप सेकंड investment ऑन वन थाउजेंड कर सकते हो, sip आप थाउजेंड कर सकते हो। आ, इनका जो फंड मैनेजमेंट है जो हैंडल करते हैं वो संजीव शर्मा है, गौरव बेलरॉय, शमिल मेहरा है, रोशन पटनायक है, वसफ सहगल है, अंकित पांडे है। और Quant Mutual Fund के बारे में बता दूं, ये डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हुआ था फिफ्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी सिक्स को, टू फोर्टी सेवन करोड़ के इनके जो एसेट है और अभी ओवरऑल इंडिया में थर्टी सेवन रैंक पे ये है। तो अगर आप क्वांट के फंड में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो और क्वांट के और भी अच्छे फंड है, क्वांट के स्मॉल कैप फंड है जो कि अभी I think number one number one पे तो नहीं बोल सकता, बट उसके बारे में मैं आपको नहीं बताना चाहता हूँ बिकॉज उसको जो एक्सपेंस रेशियो वो थोड़े हाई है, तो उसमें इन्वेस्ट मत कीजिएगा। बट वो जो फंड्स है वो बहुत ही अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं, उनके जो वन ईयर के रिटर्न्स आई थिंक Seventy percent to eighty percent के रेंज में है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। आप वन ईयर का सोच रहे हो तो आप कौन स्मॉल स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ऐसे कौन के बहुत अच्छे फंड्स है, कौन कंजप्शन फंड भी है, कौन मिड कैप फंड्स भी है, बट मैं ये Quant Active Fund लेके आया हूँ जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छे फंड है। इनके जो जितने भी मैंने इनके जो रिसर्च किए इस फंड के बारे में, और ये इनके जो स्टॉक्स है, जो इनके सेलेक्टेड स्टॉक्स है, और ये अपने स्टॉक्स को कैसे चेंज करते हैं, और इसलिए ये नंबर फाइव से नंबर वन पर आ गया मल्टी कैप में। तो वो सब देख के मैं इस फंड को आपके सामने लेके आया हूँ। अगर आप सोच रहे हो किसी फंड में इन्वेस्ट करने का for 2021 multi cap fund में आप सोच रहे हो तो इस फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो। आप अपने फैमिली या अपने फ्रेंड्स के साथ भी ये वीडियो को शेयर कर सकते हो अगर वो कोई फंड में म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो। और इस वीडियो को आपको थोड़ा भी नॉलेज मिला हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much for watching the video.